आज के इस वीडियो में एक महत्वपून टॉपिक को हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं और इसका नाम है सिम्डेगा जीला आईए इसकी सुरुआत करते हैं सुरु करने से पहले आपको बता दे कि यदि आप JPSC या JSSE की तयारी करते हों इसके लावा आप जारखन के किसी भी परतियोगी परिक्षा की तयारी करते हैं जिसमें आपको जारखन सामाने ग्यान से प्रशन पूछे जाते हैं तो ये वीडियो आपके लिए महत्वपून है आइए इसकी सुरुआत करते हैं पीडियो प्राप्ट करने के लिए आप टेलिग्राम चैनल पर चले जाएए जारखन स्पेसल क्लासिस लिखकर सर्च कीजे चैनल से जूर जाएए आपको सभी वीडियो के पीडियो प्राइफ वही मिल जाएंगे आइए वीडियो की प्रखंड है? बानो, कुल बीरा, जल्डेगा, बांस जोर एक सिम्डेगा प्रखंड भी है सिम्डेगा जीला के अंतरगत इसके आवालावा पाकरटाट, ठठाइन अगर, बोलवा, केरशय, कुल देग ये कितने प्रखंड हुए? कुल दस प्रखंड हुए जो की इस की सिधिक है। जैसे कि, आप मानचित्र को देख पा रहे होंगे। आपको एको और शिम्डेगा जीला का मानचित्र दिखाई दे रहा होगा। और एक साइड आपको जार्खन का मैप दिख रहा होगा। जार्खन के मानचित्र में आपको देखना है कि सिम्डेगा कहा है। ये रहा सिम्डेगा। सिम्डेगा दक्षनी चोटानाकपुर प्रमंडल का भाग है। आपको मालूम है कि जारकन में 5 प्रमंडल है जो भी आपको ग्रेन कलर में 5 जीले दिखाई दे रहे हो ये सभी दक्ष्री छोटानाकपुर प्रमंडल का भाग है जो भी आपको blue color में दिख रहा हो ये कुल 7 जीले होते हैं और ये है उतरी छोटानाकपुर प्रमंडल जो भी आपको red color में दिखाई दे रहा है ये कुल 6 जीले हैं और ये है संथाल परगना प्रमंडल यलो कलर में तीन जीले आपको दिख रहे होंगे गड़वा पलामू लाते हार ये है पलामू प्रमंडल और इस साइड जो आपको पिंक कलर में तीन जीले दिख रहे हैं सराई केला खर्शामा, पुर्वी सिंभूम और पश्मी सिंभूम ये है कुलहान प्रमंडल अभी हम जिस जीले के बारे में बात कर रहे हैं वो है सिम्डेगा और ये आपको मिल जाएगा दक्षिन छोटानागपुर प्रमंडल में अगर आप मैं आपको ध्यान से देखे तो आप आएंगे कि एक और चत्तिसगर और दूसरी और उडिसा के साथ सिम्डेगा अपनी सीमा साजा करता है यानि सिम्डेगा ऐसे जीलों में आता है जो एक से अधिक राज्यों के साथ अपनी सीमा साजा करते हैं जैसे ये रहा पूर्वी सिंबू एक और से पश्रिम मंगाल और दूसरी और से उडिसा के साथ जुड़ा हुआ है। सराई केला भी एक और से उडिसा और दूसरी और से पश्रिम मंगाल के साथ जुड़ा है। ठीक उसी प्रकार से ये दुमका भी जो है एक ओर से पश्रिम मंगाल और दूसरी ओर से बिहार के साथ जुड़ा है साहिब गंज भी एक ओर से पश्रिम मंगाल और दूसरी ओर से बिहार के साथ जुड़ा हुआ है यानि कि ऐसे अन्य भी जीले हैं सिम्डे को छोड़ कर जो एक साथ दो राज्यों के साथ अपनी सीमा साजा करते हैं एक है और गढवा जो कि पलामू प्रमंडल में आता है और यह एक नहीं, दो नहीं, तीन राज्यों के साथ अपनी सीमा साजा करता है पहला है बिहार, दूसरा यूपी, यूपी के साथ सीमा साझा करने वाला एक मात्र जीला गड़वा ही है और तीसरी ओर से 36 गड़वा तीन राज्यों के साथ अपनी सीमा साझा करता है अगर आपसे question पूछा जाए कि ऐसे कितने जीले हैं जारकन में जो कि एक से अधिक राज्यों के साथ अपनी सीमा साझा करते हैं तो आंसर हो जाएगा छे, आप गिन सकते हैं क्योंकि एक सेधिक राज्यों की जब बात हो तो गड़वा का भी नाम आएगा और आपसे पूछ लिया जाए कि तीन राज्यों के साथ अपनी सीमा साझा करने वाला जीला कौन सा है तो आप बता सकते हैं कि गड़वा है इस तरह से हमने सिम्डेगा की स्तिती को समझा और एक इंपॉर्ट्रेट सिम्डेगा जो है गुमला से विभाजित होकर बनाता ये भी आपको याद रखना है जारकन का 21 जीला जो की 30 अप्रायल 2001 को बनकर तयार हुआ इसका गठन है सिम्डेगा जीला का गठन का तारीक है वो इस दिन ये गुमला से अलगोंकर बनाता क्वेशन पूछ लिया जाता है कोई भी जीला के बारे कि वो किस जीला से अलगोंकर बनाता इस तरह से हमने बहुत सारी ऐसी बातों को जाना जो कि हम आन्चितर की साहिता से आसानी से जान सकते थे हैं अब हम उन प्रशनों पर बात करेंगे जो कि परिशा में सीधे तौर पर पूछ रिये जाते हैं आईए अब उनी प्रशनों को देखते हैं पहला प्रशन है सिमडेगा जीला किस प्रमंडल का भाग है आंसर है दक्षनी छोटा नाकुर प्रमंडल जैसा कि अभी आपने देखा Q2 है कि सिमडेगा जीला का गठन कब हुआ था आंसर है 30 अपरायल 2001 को और यह जारखन का 21 जीला था Q3 सिमडेगा जीला गठन से पूरो किस जीले का भाग था आंसर है गुमला जीले का Q4 सिमडेगा जीले का मुख्याले कहां है आंसर है सिमडेगा में Q5 सिमडेगा जीला का छेतरफल कितना है आंसर है 3774 वर्ग किलोमीटर सिमडेगा जीला का कुल छेतरफल है Q6 है कि 2011 जन्गन्ना के अनुसार सिम्डेगा जीला की कुल जनसंख्या कितनी है आंसर है 5,99,578 Q7 है नियुन्तम जनसंख्या वाले जीलों में सिम्डेगा कौन से अस्थान पर है आंसर है तीसरे अस्थान पर जैसा कि आपने देखा 5,99,578 कुल जनसंख्या है तो यह नियुन्तम जनसंख्या वाले जीलों के कैटेगरी में आएगा और यह अस्थान पाता है तीसरा अस्थान पहला नंबर पर है लोहर्दगा और फिर फूटी और तीसरे अस्थान पर सिम्डेगा जीला है जिसमें नियुन्तम जनसंख्या निवास करती है क्वेशन नंबर एट है सरवाधिक अर्प संख्यक परतिशत वाला जीला कौन सा है आंसर है सिम्डेगा और आपसे परतिशत पूश रिया जाए तो इसका आंसर है 53.81% क्वेशन नंबर नाइन नियुन्तम अनुसूचित जाती जनसंख्या वाले जीलों में सिम्डेगा का स्थान कौन सा है आंसर है पाँच्वा नियूंतम अनुसूचित जाती जनसंख्या यानि की सिम्डेगा में अनुसूचित जाती के लोग बहुत कम निवास करते हैं और इसमें यह पांच्वा स्थान पर आता है पहला स्थान लोहडगा का है, दूसरा खूटी का, तीसरा पाकुर, चौथा गुमला और पांच्वा स्थान रखता है सिम्डेगा क्रेशन नमर टे, 2011 जन्यागना के अनुसार सिम्डेगा जीले की दस के जनसंख्या विर्धी दर कितनी है? आंसर है 16.5 आठ परतिशत दस के जनसंख्या विर्धी दर आप चमसते होंगे, दस वर्षों के अन्तराल में जो जनसंख्या जिस विर्धी दर से बढ़ती है, उसी को कहते हैं, दस के जनसंख्या विर्धी दर क्वेशन नमर 11, सिम्डेगा जीला का जनसंख्या घनतो कितना है? आंसर है 159 जारकन राजे का नियुनतम जन घनतो वाला जीला कौन सा है? आंसर है सिम्डेगा और जन घनतो कितना है? 159 है ये क्वेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्वेशन इसी तरह के पूछे जाते हैं सिम्डेगा जीला का लिंगा नुपात कितना है? आंसर है 997 और आपको पढ़के ही समझ में आया होगा कि यह एक अच्छी स्थिती है क्योंकि एक हजार पूर्सों में 997 महिलाएं हैं तो स्थिती अच्छी है क्वेशन नुबर 14 है सरवाधिक लिंगा नुपात वाले जीलों में सिम्डेगा का स्थान कौन सा है? आंसर है दूसरा स्थान है पहला स्थान पश्मी सिम्भु का आता है जिसमें 500 है जानि कि 1000 पूर्सों में 1005 महिलाएं है उसके बाद आता है सिम्डेगा और खूटी क्योंकि सिम्डेगा काभी 997 ही है और खूटी का भी 997 ही है उसके बाद घुम्ला और पाकुर क्याद रखना है कि सरवाधिक लिंगानुपात वाले जीलों में सिम्डेगा दूसरे स्थान पर है तो पहला है पश्मी सिम्भू Q15 है कि सिम्डेगा जीला का सिसु लिंगानुपात कितना है आंसर है 979 969 जो की भी एक अच्छे इस्थिती है Q16 है कि सरवाधिक सिसु लिंगानुपात वाले जीलों में सिम्डेगा का कौन सा स्थान है आंसर है चौथा स्थान है पहला स्थान पश्मी सिम्भूम का है दूसरा पाकुड का है तीसरा लोहर्दिक का और चौथा है सिम्डेगा और इसका है 969 Q17 है, सिम्डेगा जीले का साक्षर्टा दर कितना है? आंसर है, 67.99% यानि कि सिम्डेगा जीला में साक्षर्टा दर 67.99% है Q18, सिम्डेगा जीला के अंतरगत कितने अनुमंडल आते हैं? आंसर है, एक अनुमंडल आता है सिम्डेगा जीला के अंतरगत Q19 है कि Simdihiga Jila के अंतरगर्द कितने प्रखंड आते हैं आंसर है 10 प्रखंड Simdihiga Jila के अंतरगर्द आते हैं जो कि अभी हमने मांचितर की सहायता से देखा था सिम्डेगा है कोलेवीरा, वानो, बांस जोड, जल्डेगा, बोलवा, कुर्डे, पाकर्टान, केसई, केरशई और ठठेनेगर इसके लावा 20 नमबर क्वेस्चन है कि सिम्डेगा जीला में विधानसवा छेत्र कितने हैं? आंसर है, दो हैं विधानसवा छेत्र, कौन-कौन से? पहला है सिम्डेगा और दूसरे कोलेवीरा, आपको पता होगे कि जारकर्ण में एकुल 81 विधानसवा छेत्र हैं, जिसमें से दो आपको मिल जाएगा सिम्डेगा में, एक है सिम्डेगा और दूसरा कोलेवीरा Q21. सिम्डेगा जीला से होकर कौन सा राश्टी राजमार गुजरता है? आंसर है NS23. याद रखेंगे Q21. Q22. सिम्डेगा जीला की प्रमुख नदियां कौन कौन सी है? आंसर है दक्षिन कोयल नदी और संख नदी. Q23. सिम्डेगा में कौन कौन से जल प्रपात है? आंसर है केला घाग जल प्रपात, सुगा काटा घाग जल प्रपात, ये दो जल प्रपात आपको सिम्डेगा जीला में मिलेंगे. Q24. कि सिम्डेगा किस खादे फसल के उतपादन में अगरनी जीलों में से एक है? आंसर है पपीता के उतपादन में सिम्डेगा अग्रनी है उसके बाद लोहरदगा रांची ये सभी जीले आते हैं पहला स्थान पपीता के लिए सिम्डेगा कहाता है Q25 है कि सिम्डेगा जीला में पाई जाने वाले प्रमुखनीच कौन-कौन से है Q26 है कि प्राचिन समय में सिम्डेगा को किस नाम से जाना जाता था Q27 है कि राम रेखा धाम मेला कहां आयोजित किया जाता है आँसर है सिम्डेगा में और पिछले वीडियो में हमने देखा का कि राम रेखा धाम मंदीर आपको गुमला में मिलेगा और राम रेखा धाम मेला सिम्डेगा में Q28 है और ये आपके लिए है Q2 है कि संख नदी का उदगम स्थान कहा है इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इससे लाइक कर दीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा धन्यवाद